अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे उसमें आपका M P P S C हो या आप देखते हैं व्यापम के तमाम एग्जाम होते रहते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, कांस्टेबल पुलिस के लिए होता रहता है, एस आई दरोगा के लिए होता रहता है, जेल प्रहरी, पटवारी होते रहते हैं, अनेकों एग्जाम होते हैं इस तरह के। और इन सब में अगर आप लोग देखें तो आपकी जो करंट की घटनाएं होती हैं ना, मध्य प्रदेश में जो घटनाएं घटती रहती हैं, उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो अभी तक आप लोगों ने देखा होगा कि जनवरी से लेकर मई दो हज़ार बाईस तक की जो भी घटनाएं रही हैं, एक एक महीना की सभी घटनाओं को हम लोगों ने कवर किया है। आज की इस क्लास में हमें जून दो हज़ार बाईस में मध्य प्रदेश में जो घटनाएं घटी हैं उनके बारे में एक ओवरव्यू हम लोग लेंगे, महत्वपूर्ण जानकारी देखेंगे जो आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण रहेगी। और एक बात याद रखिएगा कि अगर आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर और उसका सिलेबस अपनी टेबल पर रखकर उसे समझिए, उसे पढ़िएगा, तो मुझे लगता है और बेहतर तरीके से आप लोग स्कोर कर पाएंगे। और मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स के नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसी में सभी आपको क्लासें मिल जाएंगी। देखिए आपका मध्य प्रदेश है और इसमें आप देखते हैं कि भोपाल इसकी राजधानी देखने को मिलती है। क्या भोपाल इसकी राजधानी देखने को मिलती है? अगर आप लोग भारत के map को देख लीजिए, ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें मध्य प्रदेश देखने को मिलता है और इसीलिए आप देखिए बीच में है मध्य प्रदेश, तो इसे हृदय प्रदेश कहते हैं, मध्य प्रदेश कहते हैं। हृदय प्रदेश और मध्य प्रदेश नाम किसने दिया था मध्य प्रदेश को? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री ने। और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था और आगे चलकर छत्तीसगढ़ एक नवंबर सन दो हज़ार में इससे अलग हुआ था। अगर मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल की बात करें तो आप देखेंगे इसका क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर देखने को मिलता है, कहीं दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर भी है, ठीक है। और यहाँ आप देखेंगे तो हिंदी यहाँ की भाषा है, राजभाषा है। और इसका राजकीय पक्षी देखें तो दूधराज या जैसे साहेब बुलबुल या पैराडाइज फ्लाई केचर के नाम से भी जानते हैं। राजकीय पशु देखें तो बारह सिंगा है, बेडरी प्रजाति का। राजकीय वृक्ष बरगद है। राजकीय पुष्प सफेद लिली है और राजकीय खेल मलखम्ब है, जिसे दो हज़ार तेरह में घोषित किया गया था। मलखम्ब अकेडमी कहाँ है? अकेडमी ये आप लोग बताइएगा। और राजकीय फसल सोयाबीन है, सबसे ज्यादा सोयाबीन होती है, इसलिए सोया प्रदेश भी कहते हैं आप लोग।
और यहाँ विधानसभा में आपको दो सौ तीस सीटें देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में उनतीस सीटें देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो ये याद रखिए। इसकी सीमा आप देखिए उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगता है। किससे? छत्तीसगढ़ से लगती है। चलिए तो जून की पहली खबर हम लोग देखते हैं। हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी में भारत की पहली बुलेट क्रेशर मशीन की स्थापना की गई है और इस मशीन में इस्तेमाल किए गए कारतूस के सेल को नष्ट किया जाता है। और इसमें आप देखेंगे इस मशीन के उपयोग से इस्तेमाल किए गए बुलेट को दोबारा उपयोग में नहीं लाया जा सकेगा और इस व्यवस्था से कारतूस का दुरुपयोग नहीं होगा। और खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी में शूटिंग की शॉटगन, पिस्टल या राइफल विधाओं में लगभग एक हजार से अधिक खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय प्रशिक्षक मनसेर सिंह, जसपात राणा, उस्मा सिरूर ने से प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं। और इसके अतिरिक्त खिलाड़ियों के लिए nutrition psychologist, sports science doctor, strength and conditioning प्रशिक्षक भी उपलब्ध हैं। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मध्य के मध्य प्रदेश के राज्य शूटिंग अकादमी में पाँच पचास मीटर फाइनल शूटिंग रेंज का कार्य प्रगति पर है। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताओं के लिए पृथक से फाइनल शूटिंग रेंज की आवश्यकता होती है। और इसके पूर्ण होने पर एशिया कप और अन्य अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग प्रतियोगिताएं आयोजित की जा सकेंगी। क्या की जा सकेंगी? प्रतियोगिताएं। अगली खबर की बात करते हैं। तीन जून दो हज़ार बाईस की घटना है। मध्य प्रदेश के रिटर्निंग ऑफिसर ने द्विवार्षिक निर्वाचन के लिए राज्यसभा की तीन तीनों सीटों के प्रत्याशियों को निर्विरोध निर्वाचित घोषित कर दिया है। और राज्यसभा का जो चुनाव होता है ना, वो आपके विधायकों द्वारा होता है। और इस राज्यसभा के चुनाव को कौन करवाता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के आर्टिकल तीन सौ चौबीस के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। निर्वाचित सदस्यों में भारतीय जनता पार्टी की कविता पाटीदार, सुमित्रा वाल्मीकि और रा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विवेक कृष्ण तनखा शामिल हैं। और इन सदस्यों को निर्वाचनों का संचालन नियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत निर्विरोध निर्वाचित घोषित किया गया है। और राज्यसभा के उक्त तीनों सदस्य उन तीनों सदस्यों के स्थान से भरेंगे जो अपनी पदावधि के अवसान पर उनतीस जून दो हज़ार बाईस को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। और याद रहे, राज्यसभा की अधिकतम सदस्य संख्या दो सौ पचास है, जिनमें से आप देख दो सौ अड़तीस सदस्य राज्यों के और बाकी के केंद्र शासित प्रदेशों से अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं और बारह सदस्यों को राष्ट्रपति साहब के द्वारा मनोनीत किया जाता है। और सदन में वर्तमान में सदस्य संख्या कितनी है? दो सौ पैंतालीस, जिसमें से दो सौ उनतीस राज्य सदस्य राज्यों के प्रतिनिधित्व करते हैं, चार सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व करते हैं और बारह को राष्ट्रपति द्वारा नामित किया जाता है। ठीक है, अगली खबर की तरफ चलते हैं। पांच जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है, ये आपसे सवाल है, आप लोग पूछिए बताइएगा। पांच जून दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विश्व पर्यावरण दिवस पर कुशाभाऊ ठाकरे सभागार में यही एक पृथ्वी विषय पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम को संबोधित किया है और इस कार्यक्रम से सभी जिले वर्चुअली जुड़े हैं। अब आप देखिए, बता दिया है पांच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। चलिए बताइए आप लोग की पहली बार कब मनाया गया था। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि सभी शासकीय कार्यालयों को बिजली की खपत में दस प्रतिशत की कमी करने के निर्देश दिए गए हैं और जिन शासकीय कार्यालयों में सौर ऊर्जा का उपयोग हो सकता है वहां सौर पैनल लगाए जाएंगे। और साथ ही मुख्यमंत्री ने पर्यावरण संरक्षण के लिए कार्यरत संस्थाओं और नागरिकों को सम्मानित किया है और नर्मदा नदी तट पर वृक्षारोपण की योजना संबंधित वन विभाग की पुस्तक नर्मदा नदी के जल संग्रहण क्षेत्र का संरक्षण वृक्षारोपण अभियान दो हज़ार बाईस का विमोचन भी किया गया है। और याद रहे, विश्व पर्यावरण दिवस की को वृक्षारोपण संकल्प दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि अमरकंटक को रिजर्व फॉरेस्ट घोषित किया जाएगा और पर्यावरण संरक्षण की दृष्टि से संवेदनशील और नर्मदा के उद्गम स्थल के आसपास स्थानीय परिवेश के प्रतिकूल लगे यूकेलिप्टस के पेड़ों के स्थान पर परिवेश के अनुरूप उपयुक्त प्रजाति के पौधे लगाए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने पर्यावरण दिवस प्रत्येक प्रदेश के नागरिकों को पांच संकल्प दिलवाए हैं, जिनमें वृक्षारोपण के लिए सक्रिय रहना, ऊर्जा संरक्षण के लिए बिजली बचाना, वाहनों का मितव्ययी उपयोग सुनिश्चित करने के लिए वाहन पूल करना, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को अपनाना और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मंत्र के अनुरूप ट्रिपल आर अर्थात रिफ्यूज, रीयूज और रिसाइकल का पालन करना। और मुख्यमंत्री ने आप देखिए पर्यावरण संरक्षण के लिए हरियाली अमावस्या के दिन आम जनता से प्रत्येक ग्राम पंचायत, विकासखंड, जिला मुख्यालय में वृक्षारोपण करने की अपील की है। और प्रदेश में वृक्षारोपण के लिए आरंभ किए गए अंकुर अभियान में अब तक विदेशवासियों द्वारा सोलह लाख पचास हजार पौधे लगाए गए हैं। और इस कार्यक्रम में पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य के लिए वार्षिक पर्यावरण पुरस्कार योजना के अंतर्गत दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए Bhopal railway station, high Heidelberg cement Damoh, Ipca laboratory Ratlam, Neelam welfare society Shahdol, police training centre Indore और नगर परिषद पिपलिया मंडी मंदसौर और धार के ग्राम नवादपुरा के कमल पटेल को सम्मानित किया गया है। और नर्मदा नदी के संरक्षण के लिए वन विभाग द्वारा चौबीस जिलों के तैंतीस वन, वन मंडलों में बिगड़े वनों को अच्छे वनों में बदलने हेतु अठारह हजार चार सौ छह हेक्टेयर क्षेत्र में एक करोड़ बत्तीस लाख पौधे लगाने का लक्ष्य भी रखा गया है इसमें, तो ये भी आपको याद रखना चाहिए। अगली खबर की तरफ चलते हैं। सात जून दो हज़ार बाईस को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के अवसर पर नई दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने इंदौर को ईट राइट चैलेंज स्पर्धा का पहला पुरस्कार दिया है। किसे? इंदौर को।
Eat right challenge for cities and districts के तहत खाद्य सुरक्षा के पहलों को अपनाने, नियम और परिवर्तन को बढ़ावा देने के प्रयासों को मान्यता देने के उद्देश्य से देश के पचहत्तर शहरों और जिलों को विजेता चुना गया है। और इस स्पर्धा में देश के एक सौ अट्ठासी शहरों ने अपना पंजीकरण कराया था, जिनमें से सर्वोच्च अंकों के साथ इंदौर प्रथम स्थान पर है। इंदौर है ना आपका जो प्रथम स्थान पर है। इसके साथ ही प्रदेश के सात अन्य जिले भोपाल, उज्जैन, जबलपुर, ग्वालियर, रीवा, सागर, सतना को भी eat right challenge for cities and districts के तहत खाद्य सुरक्षा को लेकर सकारात्मक परिवर्तन के लिए सम्मानित किया गया है। और भोपाल, उज्जैन, जबलपुर को क्रमशः तीन, पांच, सातवां स्थान मिला है। ग्वालियर को बारहवां, रीवा को सत्रहवां, सागर को तेईसवां और सतना को चौहत्तरवां स्थान मिला है। और कार्यक्रम में मध्य प्रदेश की चार स्मार्ट सिटी इंदौर, जबलपुर, सागर, उज्जैन को ईट स्मार्ट सिटी चैलेंज में शीर्ष ग्यारह स्मार्ट सिटीज में स्थान प्राप्त करने पर पुरस्कार दिया गया है। और ईट स्मार्ट सिटी चैलेंज के तहत घरेलू स्तर पर रिसाइकलिंग और अतिशय भोजन दान करने की नीति के लिए इंदौर स्मार्ट सिटी को पुरस्कृत दिया गया पुरस्कार दिया गया है। जबलपुर स्मार्ट सिटी को बच्चों में मोटापे की समस्या से निपटने के लिए कार्टून किरदारों का द्वारा व्यवहार परिवर्तन को लेकर शुरू की गई पहल के लिए सम्मानित किया गया है। और सागर स्मार्ट सिटी द्वारा बच्चों को खाद्य सुरक्षा प्रशिक्षण देने के लिए वीडियो गेम और युवा पोषण एम्बेसडर तैयार करने के लिए पुरस्कृत किया गया, जबकि हाइड्रोपोनिक्स को बढ़ावा देने के लिए उज्जैन स्मार्ट सिटी को पुरस्कृत किया गया है, यानी कि पुरस्कार दिया गया है। अगली खबर है, हाल ही में ग्वालियर में आर्म आर्म रेसलिंग टीम ने हैदराबाद में आयोजित चवालीसवीं राष्ट्रीय आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप में शानदार प्रदर्शन करते हुए पच्चीस पदक जीते हैं। कितने? पच्चीस। और चवालीसवीं राष्ट्रीय आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप इकतीस मई से छह जून दो हज़ार बाईस तक हैदराबाद के गाचीबोवली स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स स्टेडियम में आयोजित की गई है। और इस प्रतियोगिता में पच्चीस राज्यों के नौ सौ से अधिक खिलाड़ियों ने भाग लिया था। और मध्य प्रदेश ने चैंपियनशिप में केरल के बाद दूसरा स्थान हासिल किया। ग्वालियर की टीम ने चैंपियनशिप में पच्चीस पदक जीतकर अपना चवालीस साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ा है। ग्वालियर आर्म रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष केशव पांडे ने बताया कि विक्रम पुरस्कार विजेता मनीष कुमार, विश्व रजत पदक विजेता अरविंद रजक और निरंजन गुर्जर, राजेंद्र मोहरे और सचिन गोयल, सुजीत माहोरे, उमेश पाल, योगेंद्र यादव, पूजा भदौरिया, आयुष कौशल और शिवम गुर्जर ने स्वर्ण पदक जीते हैं। और साथ ही इनमें से कुछ ने रजत रजत और कांस्य पदक भी अपने नाम किए। केशव पांडे ने बताया कि Gwalior arm arm wrestling academy arm wrestling के लिए देश की पहली पूर्ण अकादमी है। ये ये भी आपको देखने को मिलेगी। अगली खबर पर आप देखेंगे, दस जून दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और सदगुरु वासुदेव जग्गी की उपस्थिति में मिट्टी को बचाने के लिए राज्य सरकार और ईसा फाउंडेशन के मध्य एम ओ यू पर हस्ताक्षर हुए। सदगुरु को आप लोग देखते भी रहते होंगे, सुनते भी रहते होंगे। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि सदगुरु वासु वासुदेव जग्गी को के मिट्टी बचाने के संदेश को प्रदेश के प्रत्येक गांव विकास खंड तक ले जाया जाएगा और राज्य सरकार इस दिशा में ईसा फाउंडर के फाउंडेशन के साथ मिलकर काम करेगी। और मिट्टी बचाने के लिए मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद द्वारा सेव सॉइल अभियान में जन जागरण गतिविधियां चलाई जाएंगी और मिट्टी बचाने के लिए राज्य शासन और ईसा फाउंडेशन द्वारा जो रोड मैप बनाया जाएगा उसे जन अभियान परिषद और ईसा फाउंडेशन मिलकर क्रियान्वयन क्रियान्वित करेंगे। तो मिट्टी को बचाने भी जरूरी है ना। चलिए अब हम लोग अगली खबर को देखते हैं। ये बारह जून दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार बाईस में मलखंब में शानदार प्रदर्शन करते हुए बारह पदक अपने नाम किए हैं और इसके साथ ही मध्य प्रदेश मलखंब में ओवरऑल चैंपियन बना है। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स में पहली बार मलखंब को शामिल किया गया है और पहली ही बार में मध्य प्रदेश चैंपियन बना है। मलखंब में मध्य प्रदेश ने पांच स्वर्ण पदक समेत कुल बारह पदक अपने नाम किए हैं, पांच इसमें गोल्ड भी हैं। उज्जैन के खाचरौद के अठारह साल की युवा युवा आप देखेंगे युवा खिलाड़ी पंकज गर्गमा ने पांच में से तीन स्वर्ण पदक अपने नाम किए हैं और वे प्रदेश के पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने खेलो इंडिया इंडिया में एक दिन में तीन स्वर्ण पदक जीते हैं। और पंकज ने पोल, रोप और ओवरऑल तीनों में दस में से नौ दशमलव दस अंक हासिल किए हैं। तो पंकज का नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा, उज्जैन के हैं। पोल मलखंब के फाइनल में मध्य प्रदेश की हर्षिता कन कनकर ने स्वर्ण और रिद्धि गुप्ता ने रजत पदक अपने नाम किया है। रोप मलखंब में हर्षिता और छत्तीसगढ़ की सरिता पायम के साथ संयुक्त रूप से तीसरे स्थान पर रही हैं। और लड़कों के पोल मलखंब में इंद्रजीत नागर और पेड़ो कोरी संयुक्त रूप से छत्तीसगढ़ के मोनू नेताम के साथ दूसरे स्थान पर रहे हैं। और रोप मलखंब में पंकज गर्गमा ने आप देखेंगे शीर्ष स्थान हासिल किया है और उसके बाद नांगर दूसरे स्थान पर रहे हैं। हॉके हैकिंग मलखंब में भी गर गर्गमा ने आप देखेंगे शीर्ष पर रहते हुए पदक स्वर्ण पदक जीता है, गोल्ड मेडल। और याद रखिए खेलो इंडिया यूथ गेम्स चार जून से तेरह जून दो हज़ार बाईस तक पंचकूला के ताऊ देवीलाल स्टेडियम समेत चंडीगढ़, दिल्ली, शाहाबाद और अंबाला में आयोजित किए जा रहे थे। ठीक है, अगली खबर तक चलते हैं हम लोग। ये हाल ही में राष्ट्रीय प्रत्यायन बोर्ड एन बी ए ने सागर समूह के भोपाल स्थित सागर विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान को अपनी मान्यता प्रदान की है। और S I S T E C के मैकेनिकल इंजीनियरिंग विभाग और इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग विभाग को राष्ट्रीय प्रत्यायन बोर्ड से मान्यता प्राप्त हुई है। और N B A peer team में ने S I S T E C का दौरा किया है और कई मापदंडों पर कॉलेज का कड़ाई से मूल्यांकन किया है। और दौरे के दौरान टीम ने कॉलेज में अपनाई गई ईमानदारी, बुनियादी ढांचे, प्रबंधन संकाय, छात्र योगदान और शिक्षण सीखने की प्रक्रिया और संस्थागत मूल्यों और सर्वोत्तम प्रथाओं की सराहना की है। और एन बी ए भारत की संस्था स्थापना S I S T tech द्वारा नई प्रक्रियाओं, मानकों और मापदंडों के साथ तकनीकी शिक्षा के लिए अंतर्राष्ट्रीय गुणवत्ता मानकों को बढ़ावा देने हेतु शैक्षणिक संस्थान द्वारा पेश किए गए कार्यक्रमों की गुणवत्ता, गुणात्मकता क्षमता का आकलन करने के लिए की गई है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर है, हाल ही में मध्य प्रदेश के धार जिले के बाग इलाके में पहली बार भारतीय शोधकर्ताओं की एक टीम ने अंडे के भीतर अंडे या असामान्य टाइटेनोसॉरिक सॉरिड डायनासोर अंडे की खोज की है। और इस खोज को Nature Nature group journal scientific reports के नवीनतम अंक में प्रकाशित किया गया है। और इस अध्ययन का शीर्षक है first ovum in ovo pathological titanosaurid egg throws light on the reproductive biology of sauropod dinosaur. और शोधकर्ताओं ने हाल ही में बाग शहर के निकट पड़लिया गांव के पास बड़ी संख्या में टाइटेनोसॉरिड सॉरोपोड घोंसलों का दस्तावेजीकरण भी किया है। और इन घोंसलों का अध्ययन करते हुए शोधकर्ताओं ने एक असामान्य डायनासोर के अंडे सहित दस अंडों से युक्त एक सॉरोपोड डायनासोर के घोंसले की खोज की है। और आप देखेंगे किसी असामान्य अंडे में दो निरंतर और गोलाकार अंडे के खोल की परतें हैं जो एक विस्तृत अंतराल से अलग होती हैं, जो ओवम इन ओवो दूसरे अंडर के अंडे के अंदर एक अंडा पक्षियों की विकृति की याद दिलाते हैं। और एक ही घोंसले में पैथोलॉजिकल अंडे और आसन्न अंडे की सूक्ष्म संरचना इसकी पहचान टाइ, टाइटो टाइटेनोसोरिड सॉरोपोड डायनासोर से करती है। और यह भारत में पहली अंडे में अंडे की असामान्य जीवाश्म अंडे की खोज है। और इससे पहले भारत में कभी भी डायनासोर, छिपकली, कछुए और मगरमच्छ सहित अन्य सरीसृपों के अंडे में अंडे का असामान्य जीवाश्म अंडा नहीं पाया गया है। और इस क्षेत्र में आप देखेंगे प्रमुख लेखक डॉक्टर हर्ष श्री हर, डॉक्टर हर्ष धीमान भूविज्ञान दिल्ली विश्वविद्यालय से जुड़े हुए हैं। इनके द्वारा पीएचडी फील्ड वर्क के दौरान पैथोलॉजिकल अंडे की खोज की गई है। और धीमान के अलावा टीम में Vishal Verma high secondary school Bakaner Dhar जिला और संबंधित लेखक प्रोफेसर गुंटूपल्ली बी आर प्रसाद भूविज्ञान विभाग दिल्ली विश्वविद्यालय शामिल हैं। और डॉक्टर हर्ष ने कहा है कि टाइटेनोसोरिड घोंसले से ओवम इन ओवो अंडे की खोज इस संभावना को खोलती है कि सॉरोपोड डायनासोर में मगरमच्छ या पक्षियों के समान एक डिंब वाहिनी आकार की थी और वे पक्षियों के अंडे देने वाली विशेषता के एक तरीके के लिए अनुकूलित हो सकते थे। और प्रोफेसर गुंटूपल्ली बी आर प्रसाद ने कहा है कि यह खोज इस बारे में महत्वपूर्ण जानकारी सामने लाती है क्या डायनासोर के पास कछुओं और छिपकली छिपकलियों या उनके निकट तम मगरमच्छों और पक्षियों के समान प्रजनन जीव विज्ञान था। और पहले यह सुझाव दिया गया था कि मगरमच्छों और पक्षियों के खंडित प्रजनन पथ के विपरीत डायनासोर का प्रजनन कार्य कछुओं और अन्य सरीसृपों अखंडित डिंबवाहिनी के समान होता है। मगरमच्छ हालांकि कछुओं और अन्य सरीसृपों की तरह सभी अंडों को एक साथ ओव्यूलेट करते हैं और छोड़ते हैं, पक्षियों के अनुक्रमिक ओव्यूलेशन के विपरीत जो एक बार में एक अंडा देते हैं। और नई खोज से पता चलता है कि मध्य प्रदेश और पश्चिमी भारत में डायनासोर के जीवाश्म के लिए काफी संभावना है, जो डायनासोर प्रजातियों की विविधता और उनके घोंसलों के व्यवहार और प्रजनन जीव विज्ञान पर महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान कर सकते हैं। तो डायनासोर से जुड़ी हुई कहानी है, खबर है। अगली खबर है, हाल ही में डी एस धर्मपाल सत, धर्मपाल सत्यपाल समूह ने मध्य प्रदेश के खंडवा बैतूल जिले में दूसरा जल आर्थिक क्षेत्र एक एकीकृत वाटरशेड विकास परियोजना लॉन्च की है। और डी एस समूह ने उदयपुर में अल, अलसीगढ़ और कुराबाद कुरावाद वाटरशेड क्षेत्रों में पहला कार्यक्रम जल आर्थिक क्षेत्र सफलतापूर्वक लागू करने के बाद मध्य प्रदेश में यह विकास परियोजना लॉन्च की है। और प्रस्तावित हस्तक्षेप खंडवा जिले के छह गांवों माखन ब्लॉक में बरूद ग्राम पंचायत के तीन हजार हेक्टेयर क्षेत्र में और बैतूल जिले के एथनेर ब्लॉक में दभौना ग्राम पंचायत के चौबीस सौ हेक्टेयर क्षेत्र में लागू किया जाएगा। और कंपनी ने इन दोनों जिलों में परियोजना के क्रियान्वयन के लिए जमीनी स्तर के संगठनों, अर्पण सेवा संस्थान और हरी हरितिका के साथ भागीदारी की है। और एकीकृत वाटरशेड शेड विकास परियोजना परियोजनाओं के माध्यम से जल आर्थिक क्षेत्र का निर्माण अपनी उत्पादकता बढ़ाने के लिए प्राकृतिक संसाधनों और विशेष रूप से पानी और मिट्टी को बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित केंद्रित करता है। और इन परियोजनाओं में रिचार्जिंग और भंडारण संरचनाओं के का निर्माण, मौजूद मौजूदा निष्क्रिय या कम उपयोग किए गए जल निकायों का नवीनीकरण और मृदा संरक्षण उपाय, कौशल सिंचाई प्रथाओं की शुरुआत और दीर्घकालिक स्थिरता के लिए संस्थानों का निर्माण शामिल है। वाटरशेड संरचनाओं के कारण सतह और उपसतह पर स्तर पर पानी की उपलब्धता कई गुना बढ़ जाती है और जिससे सिंचित क्षेत्र में वृद्धि होती है और फसल उत्पादकता में सुधार होता है, जिसके परिणाम स्वरूप हस्तक्षेप क्षेत्रों में समुदायों की आर्थिक स्थिति बेहतर होती है। यह परियोजना जलवायु के अनुकूल फसलों की कटाई के साथ साथ ड्रिप सिंचाई और रेन गन जैसे बेहतर सिंचाई पद्धतियों के माध्यम से पानी के कुशल उपयोग को बढ़ावा देती है। और आप देखेंगे कि दीर्घकालिक स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए कंपनी स्थानीय समुदायों को सशक्त बनाती और जल उपयोगकर्ता समूहों, किसानों के समूह या या फिर किसी अन्य उपयुक्त सामुदायिक संस्थान जैसे संस्थानों का निर्माण करती है। और वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में स्थापित डी एस समूह एक बहु व्यवसाय निगम है और मजबूत भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय उपस्थिति के साथ अग्रणी F M C G fast moving consumer goods समूह में से एक है कंपनी। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा इसके बारे में। अगली खबर है, आप देखिए अठारह जून दो हज़ार बाईस को वन विहार राष्ट्रीय उद्यान देखते हैं ना, तो वन विहार राष्ट्रीय उद्यान चिड़ियाघर की नई पुनः डिजाइन और पुनर्विकसित website W W W dot Van Vihar national park dot O R G launch की गई है। और इस नई वेबसाइट को वन विहार में नवीनतम घटनाओं, समाचारों, जनता को अद्यतन अपडेट रखने के लिए डिजाइन किया गया है। तो भोपाल में आप लोग जाते हैं तो गए होंगे आप लोग वन विहार। आधुनिक समय के साथ तालमेल बैठाते हुए वेबसाइट में एक आधुनिक रिस्पॉन्सिव कोडिंग और डिजाइन है। वेबसाइट को जिन जिस भी डिवाइस पर ओपन किया जाएगा, यह वेबसाइट उस डिवाइस की स्क्रीन के आकार में स्वयं को स्वतः समायोजित कर लेगी। वन विहार के सभी सोशल मीडिया पेजों को भी नई वेबसाइट से जोड़ा गया है। आमजन वन विहार की फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर प्रोफाइल को वेबसाइट से ही देख सकते हैं। और वेबसाइट लगभग दैनिक आधार पर अपडेट की जाएगी और जनता अपलोड किए जनता अपलोड के कुछ ही मिनटों में इसे देख सकेगी और नवीनतम जानकारी को अद्यतन करने के लिए लगभग शून्य मिनट प्रतीक्षा अवधि रहेगी। और वन विहार से संबंधित नवीनतम समाचारों को होम पेज पर एक समूह के रूप में संकलित और प्रदर्शित किया जाएगा और साथ ही प्रत्येक समाचार के लिए अलग अलग विस्तृत पेज भी होगा। इसमें नवीनतम महत्वपूर्ण दस्तावेज जैसे ब्रोशर आदि जनता के लिए डाउनलोड के लिए उपलब्ध होंगे और गैलरी अनुभाग को नवीनतम तस्वीरों के साथ नियमित रूप से अपडेट किया जाएगा। क्या किया जाएगा? अपडेट किया जाएगा। अगली खबर है ये उन्नीस जून दो हज़ार बाईस को विश्व सिकल सेल एनीमिया जागरूकता दिवस के अवसर पर मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया जबलपुर में Indian Institute of Information Technology Designing and Manufacturing triple I T D M में सिकल सेल रोग के समग्र प्रबंधन पर आयोजित कार्यशाला में शामिल हुए। इस कार्यशाला का आयोजन आई सी एम आर और राष्ट्रीय जनजातीय स्वास्थ्य अनुसंधान संस्थान और लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा किया गया है। और याद रहे, मध्य प्रदेश के जनजातीय बहुल चौदह जिलों में सिकल सेल एनीमिया की रोकथाम और बचाव के लिए अभियान चलाया जा रहा है और जिसमें बीमार व्यक्तियों के स्वास्थ्य विभाग और पुनर्वास सहायता आदि पर भी ध्यान दिया जा रहा है। सिकल सेल रोग रक्त संबंधी अनुवांशिक विकार है जो भारत के झारखंड, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिमी उड़ीसा, पूर्वी गुजरात, उत्तरी तमिलनाडु, केरल आदि राज्य क्षेत्रों में वितरित कई जनजाति समूहों में बहुतायत में पाई जाती है। और याद रहे, केंद्र सरकार द्वारा सिकल सेल एनीमिया की स्क्रीनिंग और समय पर प्रबंधन को मजबूत करने के लिए उन्मुक्त परियोजना का क्रियान्वयन किया जा रहा है केंद्र सरकार के द्वारा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये हाल में ही साउथ अफ्रीका और नामीबिया ने नामीबिया से कूनो पालनपुर में सेंचुरी में चीतों की बसावट की तैयारी देखते हुए देखने आए एक्सपर्ट और नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के मेंबर सेक्रेटरी एस पी यादव ने चीतों के बाड़े के इर्द गिर्द पर्यटन गतिविधियों को पूरी तरह से बंद रखने की सिफारिश की है। और एक्सपर्ट का कहना है कि कूनो में चीतों को जिस पांच वर्ग किलोमीटर के एन क्लोजर में रखा जाएगा उसके इर्द गिर्द ना तो पर्यटकों की एंट्री दी जाए और न ही इसके लिए किसी तरह के पर्यटन प्रस्ताव को मंजूरी दी जाए। इतना ही नहीं, एक्सपर्ट ने चीतों के लिए बनाए गए बाड़े की फेंसिंग को ग्रीन मैट से कवर करने की भी सिफारिश की है। अफ्रीकन एक्सपर्ट ने एक्सपर्ट ने कहा है कि यदि ग्रीन मैट नहीं लगाई गई तो वे फिशिंग को पार करने की कोशिश करेंगे, इसलिए उन्हें ग्रीन मैट लगाकर यह एहसास कराया जाए कि फिशिंग के बाद बाहर कुछ नहीं है।
और चीतों के बारे में रहने तक फिलहाल टूरिज्म गतिविधियों पर रोक लगाने की सिफारिश की जा रही है। और इस प्रस्ताव के बाद प्रदेश के वन एवं पर्यावरण मंत्रालय की पर्यटन को बढ़ावा देने वाली कोशिशों को झटका लगा है। और याद रहे, मध्य प्रदेश के का पर्यटन विभाग चीतों के आगमन के बाद कूनो में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए तैयारियों का कर रहा है रहा था और इसके तहत कूनो सेंचुरी का टूरिज्म प्लान तैयार किया गया था और इसमें प्रतिदिन अधिकतम पर्यटकों के अधिकतम सौ वाहनों को एंट्री देने की बात कही गई थी। और अफ्रीका से आने वाले चीतों को का कूनो अभ्यारण्य में अगस्त दो हज़ार बाईस तक आने की संभावना जताई जा रही है। और मध्य प्रदेश विगत सत्ताईस सालों से कूनो में चीतों की बसावट के लिए प्रयास कर रहा है। आज़ादी के सत्तर साल बाद इस विलुप्त जीव को एक बार फिर से देश में स्थापित करने का प्रयास किया जा रहा है। तो ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा? मध्य प्रदेश में। ठीक है, कूनो आप देखते हैं श्योपुर मुरैना के पास, उसी की बात हो रही है। अगली खबर है आपकी इक्कीस जून दो हज़ार बाईस को एकीकृत रोग निगरानी कार्यक्रम और इसके अंतर्गत संक्रामक बीमारियों के विषय में तत्काल सूचना प्राप्त कर नियंत्रण और रोकथाम के उद्देश्य से I H I P integrated health information platform में उत्कृष्ट कार्य करने हेतु मध्य प्रदेश को राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया गया है। किसे? एमपी को। और आप देखेंगे कि नई दिल्ली में हुई I D S P की राष्ट्रीय समीक्षा बैठक में केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने I D S P के उप संचालक डॉक्टर योगेश कौरव और doctor M P S Chauhan के को सम्मान पत्र प्रदान किया है। और याद रखिए, I H I P कार्यक्रम में पहले ही चरण में एक अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को पूरी तरह पेपरलेस के लक्ष्य को प्राप्त करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य बना है। और बैठक में I H I P संयुक्त संचालक डॉक्टर हिमांशु चौहान ने कहा है कि मध्य प्रदेश पहले चरण में I D S P के अंतर्गत संक्रामक बीमारियों की पहचान, बचाव, रोकथाम से संबंधित संपूर्ण जानकारी को I H I P में पेपरलेस करने में सफल हुआ है। क्या हुआ है? सफल हुआ है। उन्होंने अन्य राज्यों से भी I H I P में पेपरलेस बनने हेतु मध्य प्रदेश का अनुसरण करने को कहा है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर आप देखेंगे सत्रह जून दो हज़ार सत्रह से इक्कीस जून दो हज़ार बाईस तक कोयम्बटूर में आयोजित सीनियर एशियन पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में भोपाल के पावर लिफ्टर शैलेंद्र सेवतिया और तुषार कदम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए देश को स्वर्ण पदक और रजत पदक हासिल किया है। इनका क्या नाम है? शैलेंद्र सेवतिया और तुषार कदम। और प्रतियोगिता के प्रतियोगिता के चौहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में शैलेंद्र सेवतिया ने स्क्वाट स्क्वाट स्पर्धा में दो सौ अस्सी किलोग्राम, बेंच प्रेस में एक सौ पचासी किलोग्राम और डेड लिफ्ट में दो सौ पचहत्तर किलोग्राम, इस प्रकार कुल सात सौ चालीस किलोग्राम भार उठाकर देश को स्वर्ण पदक दिलाया है, गोल्ड मेडल। और इसी प्रकार प्रतियोगिता की छियासठ किलोग्राम भार वर्ग में भोपाल के पावर लिफ्टर तुषार कदम ने स्क्वाट में दो सौ चालीस किलोग्राम, बेंच प्रेस में एक सौ पचपन किलोग्राम और डेड स्केट स्पर्धा में दो सौ तीस किलोग्राम, इस तरह कुल दो छह सौ पच्चीस किलोग्राम वजन उठाकर रजत पदक हासिल किया है, रजत पदक हासिल किया है। तो इनके नाम भी याद रखा करिएगा, कई बार क्वेश्चन इनसे पूछ लेते हैं खिलाड़ियों से कि इस खिलाड़ी का संबंध किससे है, इसे क्या मिला था, गोल्ड या रजत, तो ये आप नाम लो याद रखा करिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। तेईस जून दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने पी एस सी लोक सेवा आयोग में ओ बी सी वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने पर लगी अंतरिम रोक के आदेश में संशोधन से इनकार कर दिया है। और एम पी पी एस सी वालों को मालूम होगा, इसी के कारण बहुत वो भटके फिर रहे हैं। ओ बी सी आरक्षण के संबंध में दायर सभी याचिकाओं की सुनवाई जस्टिस शील नागू और जस्टिस ए के शर्मा की युगल पीठ द्वारा की गई है। और याद रहे, आसीता दुबे सहित अन्य की तरफ से प्रदेश सरकार द्वारा ओ बी सी आरक्षण सत्ताईस प्रतिशत किए जाने के खिलाफ तथा पक्ष में लगभग साठ से अधिक याचिकाएं दायर की गई हैं। और हाईकोर्ट ने कई लंबित याचिकाओं पर ओ बी सी आरक्षण सत्ताईस प्रतिशत दिए जाने पर रोक लगा दी है। और सरकार द्वारा स्थगन आदेश वापस लेने के लिए आवेदन दायर किया गया था और हाईकोर्ट ने एक सितंबर दो हज़ार इक्कीस को स्थगन आदेश वापस लेने से इनकार करते हुए संबंधित याचिकाओं को अंतिम सुनवाई से के निर्देश जारी किए थे। और आप देखेंगे प्रदेश सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग ने महाधिवक्ता द्वारा पच्चीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को दिए अभिमत के आधार पर पी जी नीट दो हज़ार उन्नीस बीस और पी एस सी के माध्यम से होने वाली मेडिकल अधिकारियों की नियुक्ति और शिक्षक भर्ती छोड़कर अन्य विभाग में ओ बी सी वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण दिए जाने के आदेश जारी कर दिए थे। और उक्त आदेश के खिलाफ हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई थी। और आरक्षण के खिलाफ दायर याचिका में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने साल उन्नीस सौ तिरानवे में इंदिरा साहनी तथा साल दो हज़ार इक्कीस में मराठा आरक्षण के मामले में स्पष्ट आदेश दिया कि आरक्षण की सीमा पचास परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए और प्रदेश में ओ बी सी आरक्षण सत्ताईस प्रतिशत किए जाने पर आरक्षण की सीमा तिरसठ परसेंट तक पहुंच जाएगी। तो इसी को लेकर विरोध चल रहा है। याचिका याचिका की सुनवाई के दौरान सरकार की तरफ से दायर जवाब में कहा गया कि साल दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार देश में ओ बी सी वर्ग की संख्या लगभग इक्कीस प्रतिशत है। और सुनवाई के दौरान पीठ से आग्रह किया गया था कि पी एस सी में ओ बी सी वर्ग को सत्ताईस परसेंट आरक्षण देने के संबंध में जारी अंतरिम रोक के आदेश को संशोधित किया जाए। और पीठ ने आग्रह को अस्वीकार करते हुए उक्त आदेश जारी किया है। इस पर खूब राजनीति हो रही है, ठीक है, इससे बढ़कर कुछ नहीं। आप देखते हैं अगर देना चाहते ओ बी सी आरक्षण को तो दे सकती थी वर्तमान सरकार। अगली खबर की तरफ चलते हैं। इस चौबीस जून दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी की दूसरी टेस्टिंग लैब को National Accreditation Board of Testing and Calibration Laboratories ने मान्यता प्रदान कर दी है। और मध्य प्रदेश आप देखें पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी की उज्जैन स्थित रीजनल मीटर मीटर टेस्टिंग की अत्याधुनिक लैब को एन ए बी एल का सर्टिफिकेट मिला है। और मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के प्रबंध निदेशक अमित तोमर ने बताया कि इससे पहले इंदौर पोलो ग्राउंड स्थित ट्रांसफार्मर केबल कंडक्टर की टेस्टिंग करने वाली लैब को भी पिछले वर्ष एन ए बी एल का सर्टिफिकेट दिया गया था। इंदौर और उज्जैन दोनों उज्जैन की दोनों लैब में बिजली के महत्वपूर्ण उपकरण की अत्याधुनिक तरीके से टेस्टिंग हो रही है और दोनों ही लैबों को आत्मनिर्भर भारत अभियान में निर्मित किया गया है। और इसके अलावा इंदौर के पोलो ग्राउंड स्थित मीटर टेस्टिंग की अत्याधुनिक लैब को भी एन ए बी एल का दर्जा दिलाने के लिए सभी कार्यवाही पूर्ण कर दी गई है। और दो सप्ताह में इंदौर के मीटर टेस्टिंग लैब को भी एन ए बी एल का सर्टिफिकेट मिलने की पूरी संभावना है। और याद रहे, एन ए बी एल भारतीय गुणवत्ता परिषद का एक संगठक बोर्ड है जो उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, भारत सरकार के तहत स्थापित एक स्वायत्त निकाय है। एन ए बी एल देश की परीक्षण प्रयोगशालाओं को राष्ट्रीय स्तर की मान्यता देने वाली एक मात्र संस्था है। क्या है? एकमात्र संस्था है। अगली खबर है आपकी छब्बीस जून दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश ने बेंगलोर के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में फाइनल मुकाबले में मुंबई को छह विकेट से हराकर अपना पहला रणजी ट्रॉफी जीता है। किसने? मध्य प्रदेश ने। किसे हराया है? मुंबई को। मध्य प्रदेश ने पिछली बार रणजी ट्रॉफी का फाइनल वर्ष अठारह उन्नीस सौ अठासी नवासी में बेंगलोर के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेला था और फाइनल मुकाबले की पहली पारी में एक सौ सोलह और दूसरी पारी में तीस रन बनाने के लिए मध्य प्रदेश के शुभम शर्मा को फाइनल मुकाबले में मैन ऑफ the match चुना गया है। और जबकि पूरे टूर्नामेंट में सर्वाधिक नौ सौ बयासी रन बनाने वाले मुंबई के सरफराज खान को मैन ऑफ the tournament चुना गया है। और रणजी ट्रॉफी में मध्य प्रदेश की टीम के कप्तान आदित्य श्रीवास्तव थे, जो इस जीत के साथ ही रणजी ट्रॉफी जीतने वाले मध्य प्रदेश के पहले कप्तान बन गए हैं। वहीं चंद्रकांत पंडित मध्य प्रदेश के कोच हैं, जिन्होंने उन्नीस सौ अठासी नवासी में मध्य प्रदेश की रणजी ट्रॉफी का नेतृत्व किया था। उनका कोच के रूप में यह छठा रणजी खिताब है। कौन सा? छठवें नंबर का। अगली खबर है, ये हाल ही में मध्य प्रदेश में संपन्न हुई त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में उज्जैन की इक्कीस वर्षीय लक्षिका डागर शानदार जीत हासिल कर मध्य प्रदेश की सबसे कम उम्र की सरपंच एक गांव की मुखिया बनी है। इक्कीस साल, और इक्कीस साल में ही आप देखते हैं चुनाव होता है। अगर आपको सरपंची का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम इक्कीस साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की सीमा नहीं रखी गई है। और सरपंच का चुनाव डायरेक्ट जनता मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र अठारह साल हो चुकी हुई तो मतदाता सूची में आपका नाम भी जुड़ चुका होगा। इक्कीस साल की लक्षिता डागर ने उज्जैन जिले की चिंतामन जवास जवासिया ग्राम पंचायत से चुनाव जीतकर यह गौरव हासिल किया है। लक्षिका ने प्रतिद्वंदी उम्मीदवार को आठ सौ सतासी चार सौ सतासी मतों से हराकर यह जीत हासिल की है। और लक्षिका ने जनसंचार में स्नातकोत्तर डिप्लोमा के पश्चात उज्जैन में रेडियो जॉकी और न्यूज एंकर के रूप में काम किया है। और जमीनी स्तर पर लोकतंत्र की स्थापना करने के लिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से पंचायती राज संस्थानों को संवैधानिक स्थिति प्रदान की गई। उन्हें देश में ग्रामीण विकास का कार्य भी सौंपा गया है। और उन राज्यों को छोड़कर जिनकी संख्या जनसंख्या बीस लाख से कम है, ग्राम मध्यवर्ती और जिला स्तरों पर पंचायत की त्रिस्तरीय प्रणाली लागू की गई है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस बी के तहत। और सभी स्तरों पर सीटों को प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा भरा जाना है। अनुच्छेद कौन सा कहता है? दो सौ तैंतालीस सी दो। और मतदाता सूची के अधीक्षण निर्देशन नियंत्रण के लिए प्रत्येक राज्य में स्वतंत्र चुनाव आयोग होंगे। ये कौन सा अनुच्छेद कहता है? दो सौ तैंतालीस के कहता है। और देखिए लोकसभा जो राज्यसभा विधानसभा के चुनाव होते हैं, और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, विधान परिषद के चुनाव होते हैं, इनके लिए भारतीय निर्वाचन आयोग है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, वो भी संवैधानिक संस्था है। संविधान के आर्टिकल तीन सौ चौबीस के तहत उसकी स्थापना की बात की गई है और पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे, ठीक है। और राज्यों में जो स्थानीय चुनाव होते हैं वहां राज्यों में चुनाव आयोग होता है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखें कब की है, अट्ठाईस जून दो हज़ार बाईस को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में राज्य में दो नवीन चिकित्सा महाविद्यालयों की स्थापना की सैद्धांतिक स्वीकृति के साथ ही अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। और जब मंत्रिपरिषद की कोई बैठक होगी तो स्वाभाविक सी बात है कि निर्णय लिए ही जाएंगे कुछ। मंत्रिपरिषद की बैठक में वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस एवं आगामी वित्तीय वर्षों के लिए मुख्यमंत्री स्वेच्छा अनुदान मद हेतु निर्धारित वार्षिक सीमा एक सौ पचास करोड़ रुपए से बढ़ाकर दो सौ करोड़ रुपए का अनुमोदन करने की किया गया है। और मंत्रिपरिषद ने विधायक निधि अंतर्गत विधायक क्षेत्र विकास निधि योजना पूंजीगत को एक करोड़ पचासी लाख रुपए से बढ़ाकर दो करोड़ पचास लाख रुपए और विधायक स्वेच्छा अनुदान योगदान में पंद्रह लाख रुपए से बढ़ाकर पचास लाख रुपए करने का निर्णय लिया है। और मंत्रिपरिषद ने जिला सीहोर स्थित बुदनी तहसील में सौ M B B S seat प्रदेश क्षमता प्रवेश क्षमता का चिकित्सा महाविद्यालय और पाँच सौ बिस्तर संबद्ध अस्पताल स्थापित करने के साथ नर, नर्सिंग पाठ्यक्रम के लिए साठ सीटें प्रवेश क्षमता का नर्सिंग महाविद्यालय और तथा पैरामेडिकल पाठ्यक्रमों के लिए साठ सीटें प्रवेश क्षमता का पैरामेडिकल महाविद्यालय स्थापित करने की सैद्धांतिक सहमति दी है। और इसी प्रकार आप देखेंगे उज्जैन में नए चिकित्सा महाविद्यालय स्थापित करने के लिए स्नातक पाठ्यक्रम की सौ डिग्री सौ सीटों में वृद्धि करने के उद्देश्य से मंत्रिपरिषद ने सैद्धांतिक सहमति प्रदान की है। और मंत्रिपरिषद ने मुरैना में रूरल टेक्नोलॉजी पार्क स्थापित करने की मंजूरी दी है। और मंत्रिपरिषद ने जबलपुर जिले की छीता खुदरी मध्यम सिंचाई परियोजना लागत राशि इसकी चार सौ चौंतीस करोड़ इक्कीस लाख रुपए सेंच क्षेत्र और आप देखें सोलह हजार आठ सौ पचहत्तर हेक्टर और कुंडालिया बहुउद्देशीय विद्युत सिंचाई परियोजना जिला राजगढ़ लागत है इसकी चार हजार छः सौ चौदह करोड़ तिहत्तर लाख लाख रुपए और सिंचित क्षेत्र है एक लाख उनतालीस हजार छः सौ हेक्टर की पुनरीक्षित प्रशासकीय स्वीकृति दी गई है। और बहुउद्देशीय कहने का मतलब है एक से ज़्यादा उद्देश्य है। पानी के लिए आप देखिए सिंचाई इसका उपयोग हो सकता है, बिजली के लिए हो सकता है, सिंचाई के लिए हो सकता है। और मंत्रिपरिषद की मंत्रिपरिषद द्वारा कुंडू टास्क फोर्स समिति की अनुशंसा पर राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग की तर्ज पर राज्य सांख्यिकी आयोग के गठन का निर्णय लिया गया है। और प्रदेश में सांख्यिकी प्रणाली के सुदृढ़ीकरण के लिए अनुशंसाएं प्रस्तुत करने के लिए कुंडू टास्क फोर्स गठित की गई थी। और आयोग के अध्यक्ष प्रख्यात सांख्यिकी विशेषज्ञ होंगे जिन्होंने जिन्हें इस क्षेत्र में बीस वर्ष का अनुभव होगा। आयोग में एक सदस्य राज्य सरकार नामित करेगी और अधिकतम छह सदस्य विशेष विषय विशेषज्ञ के रूप में विशेष आमंत्रित सदस्य होंगे। क्या होंगे? आमंत्रित सदस्य होंगे।
अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। क्या कह रही है, बी उनतीस जून दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश नगरीय नगरीय निकाय एवं त्रिस्तरीय पंचायतों के आम निर्वाचन वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए मतदाता एवं अभ्यर्थियों की सुविधा हेतु चुनाव मोबाइल ऐप एंड्रॉयड आधारित है, एक इसको अद्यतन किया गया है और इस ऐप के माध्यम से चुनावी संबंधी जानकारियां प्राप्त की जा रही सकती है। और राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव राकेश सिंह ने जानकारी दी कि चुनाव ऐप में मतदाता की जानकारी, महापौर, पार्षद, जिला पंचायत सदस्य और जनपद पंचायत सदस्य पद के अभ्यर्थियों की जानकारी मैं शपथ पत्र के साथ साथ पत्र अनुसार उपलब्ध होगी। और इस ऐप में महापौर, पार्षद, जिला पंचायत सदस्य, जनपद पंचायत सदस्यों के निर्वाचन परिणाम भी मिलेंगे आपको। ठीक है, अगली खबर की तरफ चलते हैं। हाल ही में जारी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे दो हज़ार पंद्रह यानी कि चार, जो नेशनल हेल्थ सर्वे चार है और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पाँच दो हज़ार बीस इक्कीस की तुलनात्मक आंकड़े के अनुसार मध्य प्रदेश में गर्भावस्था के दौरान स्वास्थ्य संस्थाओं में जांच और देखभाल करने वाली गर्भवती महिलाओं की संख्या में पिछले पांच वर्षों में उल्लेखनीय वृद्धि दर्ज की गई है। और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पाँच के प्रतिवेदन में बताया गया है कि गर्भवती महिलाओं में से पचहत्तर प्रतिशत ऐसी महिलाएं जिनकी गर्भावस्था के प्रथम त्रैमास में स्वास्थ्य संस्था पर जांच और देखभाल की गई है। और दो हज़ार चौदह दो हज़ार पंद्रह में नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार में ऐसी महिलाओं की संख्या तिरपन प्रतिशत थी। और सर्वे पाँच के प्रतिवेदन में यह बताया भी बताया गया कि गर्भवती माताएं माताओं में से आधे से अधिक अंठावन प्रतिशत से प्रसव के पहले चार अथवा चार से अधिक बार स्वास्थ्य संस्थाओं में जांच और देखभाल की सुविधा प्राप्त की है। ऐसा करने वाली शहरी महिलाओं की संख्या ग्रा, ग्रामीण महिलाओं की तुलना में अधिक रही है। और मध्य प्रदेश में इक्यानवे प्रतिशत प्रसव स्वास्थ्य सुविधाओं के साथ हुए। और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार की तुलना में सर्वे पाँच में स्वास्थ्य सुविधाओं के साथ हुए प्रसव में वृद्धि इक्यासी प्रतिशत से बढ़ाकर इक्यानवे प्रतिशत हो गई है। और उल्लेखनीय यह है कि याद मई दो हज़ार बाईस में national health family family health survey पाँच की रिपोर्ट जारी की गई है। और राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य परीक्षण सर्वेक्षण बड़े पैमाने पर किया जाने वाला एक बहुउद्देशीय सर्वेक्षण है जो पूरे भारत में परिवारों के प्रतिनिधि नमूनों के रूप में किया जाता है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखिए, तीस जून दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश के में मातृत्व एवं शिशु मृत्यु दर कम करने के लिए गठित टास्क फोर्स की प्रमुख प्रोफेसर समिका रवि ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को अंतिम प्रतिवेदन दिया है। इसमें क्या कहा गया है? मध्य प्रदेश शासन ने प्रधानमंत्री की इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल में रही प्रोफेसर समिका रवि की अध्यक्षता में गत जनवरी माह में टास्क फोर्स का गठन किया था और टास्क फोर्स ने निर्धारित अवधि तीस जून की रिपोर्ट सौंपी गई है। और टास्क फोर्स की इस रिपोर्ट की सिफारिश को क्रियान्वित करने से मान्यताओं और शिशुओं की मृत्यु दर को कम करने में सहायता मिलेगी। और नीति आयोग ने S D G India index report में मध्य प्रदेश को अच्छे प्रदर्शन वाली वाले राज्यों की श्रेणी में रखा है, जो इस बात का प्रतीक है मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य के सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने में अच्छा कार्य किया है। और अन्य राज्यों की तुलना में मध्य प्रदेश ने टास्क फोर्स का गठन करने का विशेष पहल भी की है।
और टास्क फोर्स ने के प्रतिवेदन में सात अध्याय शामिल हैं। इनमें आप देखिए पोषण की भूमिका, स्वास्थ्य संबंधी आंकड़ों पर नजर रखना, स्वास्थ्य की देखभाल और संसाधन के अध्ययन, शिशुओं और माताओं की देख की देखभाल में सुधार, वर्तमान स्थिति और पृष्ठभूमि, स्वास्थ्य पर होने वाले व्यय और सुशासन एवं अन्य उपायों से ऐसे क्षेत्र में सुधार के अध्याय शामिल हैं। और प्रतिवेदन में बच्चों में कुपोषण की समाप्ति और मातृ शिशु कल्याण के क्षेत्र में अच्छे परिणामों के लिए भौतिक अधोसंरचना और संसाधनों की कमी दूर करने, शिशुओं के पूरक आहार, नियमित टीकाकरण, रोगों की रोकथाम, ब्लड बैंक सुविधाओं का विस्तार, नवजात शिशुओं के लिए रेफरल व्यवस्था, परिवहन सुविधा से संबंधित सुझाव भी शामिल हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि आंगनबाड़ी केंद्रों के बच्चों को कुपोषण, स्वास्थ्य शिक्षा और संस्कार देने की मध्य प्रदेश सरकार के प्रयासों और मुख्यमंत्री के नेतृत्व में जन सहयोग से संचालित अभियान का उल्लेख किया गया है। और मध्य प्रदेश में मातृ मृत्यु दर पाँच दशमलव आठ प्रतिशत की दर से घट रही है, जबकि राष्ट्रीय औसत आप देखें सात दशमलव पाँच है। और इसी प्रकार मध्य प्रदेश में नवजात शिशुओं की मृत्यु दर छः जीरो दशमलव छः प्रतिशत का दर से घटा है, जबकि राष्ट्रीय औसत आप देखें तीन दशमलव आठ प्रतिशत है। और टास्क फोर्स ने मातृ मृत्यु मातृ शिशु स्वास्थ्य क्षेत्र में लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए पांच प्रमुख क्षेत्रों की पहचान की है। शासन स्तर पर नियमित समीक्षा, मध्य प्रदेश में सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवा की समग्र व्यवस्था में सुधार के लिए कर्मी कमियों को समाप्त करने में नियमित समीक्षा उपयोगी है। और भौतिक अधोसंरचना और संसाधन यह संसाधन यह प्रतिवेदन एक ऐसा रोड मैप प्रदान करता है जिसमें इंडिया न्यूबॉर्न एक्शन प्लान के साथ निवारक मातृ मृत्यु दर को समाप्त करने जैसे सुधार ढांचे और पैकेज शामिल हैं। प्रतिवेदन में जनसंख्या के अनुसार संसाधनों की उपलब्धता का विश्लेषण भी किया गया है। आगे आप देखिए पोषण प्रतिवेदन में कहा गया है कि कुपोषण माताओं और शिशुओं के स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव डालता है। रक्ताल्पता चिंतनीय है। कुपोषण के निर्धारकों के लिए यूनिसेफ के सुझाव अनुसार हस्तक्षेप करते हुए अच्छे परिणाम लाने का प्रयास किया जाए और सुपोषित आहार के सेवन के साथ ही टीकाकरण के माध्यम से रोगों की रोकथाम, खाद्य सुरक्षा, पूरक आहार व्यवस्था और उससे संबंधित प्रचार पर दो जोर दिया दिया है। और वित्त व्यवस्था, तो मध्य प्रदेश ने स्वास्थ्य क्षेत्र में होने वाले व्यय के संबंध में प्रतिवेदन में समाज के निचले तबके के लिए सहायता बढ़ाने, परिवार स्वास्थ्य खाते के रूप में ओ पी डी देखभाल के लिए वित्तीय सहायता का का परामर्श दे, दिया गया है। और प्रतिवेदन में हेल्थ आउटकम फंड बनाने की का भी सुझाव दिया गया है। डेटा का उपयोग, प्रतिवेदन में डेटा आर्किटेक्चर में सुधार में डेटा प्रविष्टि, बैक एंड सत्यापन और समस्याओं की यथा समय पहचान की आव, को आवश्यक बताया गया है। और अनमोल, समग्र संपर्क और पोषण ट्रैकर यह सब डेटा पोर्टल मार्गदर्शी है। और इनसे राज्य शासन लाभार्थियों को मिलने वाली स्वास्थ्य और पोषण सेवाओं का डेटा सुरक्षित रखने और उसका उपयोग योजनाओं की पहुंच सुनिश्चित करने में कर रहा है। और प्रतिवेदन में डेटा सिस्टम की वर्तमान चुनौतियों पर भी प्रकाश डाला गया है। टास्क फोर्स ने विभिन्न सुधारों के लिए विशेष सिफारिशें की हैं जो नागरिक स्वास्थ्य और पोषण के लिए बेहतर सार्वजनिक सेवाओं को सुनिश्चित करती है।
तो इस तरह से आप देखें कि जून दो हज़ार बाईस में जो घटनाएं घटी हैं उनके भी उन घटनाओं के बारे में एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है। आपके कोई सवाल हो, सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं। अगले महीने में हम लोग जुलाई दो हज़ार बाईस में जो घटनाएं हुई हैं मध्य प्रदेश में उनके बारे में भी एक ओवरव्यू ले लेंगे। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हमेशा हैं।